PCS current news में अभी की खबर है, आपातकाल की पचासवीं वर्षगांठ। 25 जून को प्रधानमंत्री indra Gandhi के द्वारा लगाए गए राष्ट्रीय आपातकाल को उनचास वर्ष हो गए हैं। इस वर्ष इसकी पचासवीं वर्षगांठ है। बता दें कि यह घोषणा भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत की गई थी। चलिए अब देखते हैं आपातकाल के प्रभावों के बारे में। इसके दौरान नागरिकों के संवैधानिक अधिकार, मीडिया की स्वतंत्रता आदि सब सीमित कर दिए गए थे। इस दौरान सरकार ने न्यायपालिका की स्वतंत्रता पर हस्तक्षेप करते हुए संसदीय संप्रभुता को न्यायपालिका की स्वतंत्रता से ज्यादा महत्व दिया था। यह संविधान के मूल ढांचे के खिलाफ था। चलिए अब देखते हैं आपात उपबंधों के बारे में। भारतीय संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक आपातकाल से संबंधित उपबंध उल्लिखित हैं। भारतीय संविधान में आपात उपबंधों को तीन भागों में बांटा गया है। एक, राष्ट्रीय आपात अनुच्छेद तीन सौ बावन। दो, राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता या राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद 360। संविधान में इन प्रावधानों को जोड़ने का उद्देश्य देश की संप्रभुता, एकता, अखंडता, लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था तथा संविधान की सुरक्षा करना है। अब तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की जा चुकी है। अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ से जनवरी 1968 तक चीन द्वारा उन्नीस सौ बासठ में अरुणाचल प्रदेश के नेफा क्षेत्र पर हमला करने के कारण, दिसंबर 1971 से मार्च 1977 तक पाकिस्तान द्वारा भारत के विरुद्ध अघोषित युद्ध छेड़ने के कारण, जून 1975 से मार्च 1977 तक आंतरिक अशांति के आधार पर। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। आपातकाल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक आपातकाल से संबंधित उपबंध उल्लिखित हैं। दो, भारत में अब तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की जा चुकी है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।